तो मैश देखो हमारे पास में सामने रखे हैं अभी के लिए लेटेस्ट आइफोन जहां पर आइफोन 14 है 14 प्लस है साथ में 14 प्रो एंड देन प्रो माक्स बट अभी बात हो रही है अपकमिंग आइफोन की और हमारे पास में वह यह समाना चुका है यहां पर आप देखोगे तो हमारे पास में आइफोन 15 भी है आइफोन 15 प्लस भी है आइफोन 15 प्रो भी है और आइफोन 15 अल्टरा भी है बेसिकली दोस्तों एग्जाक्त लिए फोन्स कैसे होने वाले हैं क्या पूरा सीन होगा आग आपको इस वीडियो बताने वाला हूँ जल्दी से लाइक और श कि हमारे पास में डमीज अगई है कुर यह निकल कर आते अनलाइन और यह इसलिए बंती है ताकि सबस्तों चेस वागरे आजो एस वागरे तो यह समान सीधा आगि हमारे पास में सिटार्ट करते है आइफोन 15 के साधु exactly हमारे पास में भी बहुत सारे फोन्स है लेकिन मज़े की बाद गाईज के आए ना कि ये जो चार फोन्स आप इदर देख रहे हो ये जो चारों फोन्स है ये हैं अभी असली चालू हालत पर आईपोन 14 सीरीज के फोन्स और जो बागे आप देख रहे हो सामने जहां पर आईफोन 15, 15 Plus, 15 Pro और इस बार जो मेरे पास में डमीज भी आई है यहां पर भी जो मेंशन था इस बड़े वाले फोन का वो 15 Pro Max नहीं था वो 15 Ultra के नाम से था तो चारों इधर है और चारों इधर भी है इन डिफरेंट कलर्स जहां पर अगें 15, 15 Plus, 15 Pro and then 15 Ultra तो अभी अगर हम देखते हैं कि भाई क्या कुछ चीजें सेम हैं क्या कुछ चीजें अलग होने वाली है ना तो आप अगर एक first glance में अगर देख पारना for example उपर से भी तो आपको दिखेगा कि या जैसा यह वैसा ही है मतलब इनो almost चीजें आपको dimension point of view से या camera placement point of view से आपको similar लगें का because 14 series में या उससे पहले भी अगर हम बात करें तो जितने भी अभी तक non pro वाले iPhone सा है ना चाहे वो iPhone 11 हो या 12 हो या 13 हो 14 हो सब में आपको पीछे एक glossy back मिलता है और जो pro वाले थे उन सब में आपको मिलती है matte finish लेकिन यहाँ पे इस बार अगर हम देखें iPhone 15 को तो यहाँ प काफी हद तक आपको इसा square frame मिल रहा था हाथ में जो है वो अलग तरीके से feel होता है लेकिन अगर मैं इसको grip कर रहा हूं तो यह जो frame है यह हलका हलका मेरे को जो है वो curvy भी देखने को मिल रहा है थोड़ा सा हलका सा ऐसा आपको curve मिल जाता है बहुत slight taper edge पे तो in hand feel काफी interesting ल है आप देखोगे तो lightning port है भी iPhone 14 में लेकिन इसमें साइस तोड़ा सा बड़ा हो गया है विकाज आइफों 15 सीरीज में USB-C ने वाला है विच इस क्लियरली विजिबल हीर उसके लाब देखोगे आप इधर तो यह साइड विल्कुल सेम है आपका जो side button हो exactly same जगे पे है exact same च चीज जो interesting है वो यह जो मैं यहां से side से देख भी पा रहा हूना थोड़ा सा इसमें आपको notch मिलती है of course you know यहां पे 15 सीरीज के अंदर में को dynamic island दिख रहा है तो basically entire line-up basically जो basic 15 होगा उसके अंदर भी dynamic island होने वाला है which is amazing अब यह 15 same proportions में अगर आप बड़ा कर दें तो यह बन exact same चीजें बस नीचे USB-C port और dynamic island जो मैं इसमें देख पा रहा हूं because यहां पर कोई notch जो है मुझे clearly visible नहीं देख रही है फिलाल as per you know the leaks तो यह हो गया है वहारा 15 plus अब बात करें अगर pro की तो pro is kind of exactly again similar thing in terms of design उसमें कोई ज्यादा दिफरेंस नहीं आपको मिल रहा है पहले भ because दिखने में काफी कूल सा रग है हो सकता है को दूसरा कलर हो एक अपल के इस बार एक maroon color के leaks भी जो हो काफी आ रहे थे हो सकता है वो हो तो यहां पर आप देखो किना in a first glance आपको कोई difference नहीं मिलेगा in fact even जो side का frame है वो जैसे आपको मिलता है stainless steel का you know glossy वैसे आपको इसमें म शार्प इसके अंदर edges हैं यह जो है तुरसा जादा comfortable है बट बिगेस्ट चेंज आइंग वो है side में और side अगर आप देखो गिना इसकी तो यह देखो इसमें आपको लग रहे है कि वह बटन है चुसको किवल दबा सकते हो slide नहीं कर सकते हो तो यह चेंज थोड़ा निकल के आता है और same way में अगर इधर देखोगे इसकी तो डिजाइनिंग मेरे को different लग रही है तो दबा पा रहा हूं में इसको तो camera का साइज अगर आप थावा देखाना जब box पर मेरे को लगा क्या इसका नाम ultra होगा क्या because this is the biggest of all iPhone 15 pro max या फिर iPhone 15 ultra कुछ भी अगर होता है और इसके अंदर अगर देखोगे तो exact वही same चीजे हैं पीछे आपको पूरा यह matte finish मिल रहा है which is quite premium side again glossy है stainless steel वाली है जो titanium की चाई लीक से क्या पता वो नहीं हो रहा है या फिर हो सकता है titanium वाला जो है वो एक और अप्शन हो कि अगर titanium चाहिए तो और extra और basic जो आपको मिलेगा वो सिलनल स्विलेगा यह ओजकता है possibility है इधर अगर देखोगे ना तब को वही same जो volume buttons है वो ऐसे तोड़े जूड़े वे टाइप के मिल रहे हैं ए USB-C port as expected बाकी dynamic island होने वाली है चीजें सब कुछ आपको पतागी है guys A17 bionic chip होगी में लगी भी तो यह है लाइन अप हमारे पास में अभी यह dummies आ चुकी है इसी के ओपर basis के ओपर जो है वो companies कपने case वगरे और सब चीज़ा बनाती है because क्या size क्या thickness क्या होने वाली है otherwise अगर वो sharp इसके edges मिल जाते हैं but yeah this is the lineup इस बार आप बताओ कि आप किसका इंजार कर रहे हो और आपको कहते लगता है देखके कि भाई यह iPhone 14 और यह iPhone 15 तो this is how you know the side-by-side comparison तो यह चीज़े है काफी लोगों का excitement होता है कि फोन कैसा होने वाला है कब आने वाला है किस प्राइस पर आ इस फेलेंगी launch to as we expect Apple का रहा है starting the tradition कि September के महिने में अभी हमको मिलेगा iPhone का launch अब वह exact क्या डेट होगी let's see but India में अपल तो राचुका है तो आपको पता है कि जैसे ही सबसे पहले विल्बीटियों की दुनिया में India में आपको उसे ताइम पर iPhone मिलेगा which is very good और बाकी features क्या ह होंगे और डिटिल्स क्या होंगे उसके लिए आपको आगयाने वाली वीडियो का इंजार करना पड़ेगा but this was the first look at the entire iPhone 15 series वीडियो कैसा लगा like share करते वी रीचे comment करते वी ज़ूर बताना मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में जय हिंद वंदे मात्रां